Hello everyone, welcome back to my channel. तो वैसे तो समोसा खाना किसे नहीं पसंद होता है, सभी को पसंद होता है। बाज़ार जाते ही हमें सबसे पहले समोसे पे नज़र पड़ती है तो मन करता है बस इसे खा लें, लेकिन जब इसे बनाने की बारी आती है ना तो ये सिर दर्द बन जाता है। लेकिन आज मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिससे आपके समोसे बिल्कुल बाज़ार जैसे बन करके तैयार होंगे, वो भी मिनटों में इतने सारे बन जाएँगे कि आप बस इसे बनाते जाइएगा और मज़ा आता जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए आज की ये बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम स्टफिंग बनाएंगे। तो स्टफिंग के लिए सबसे पहले हमें तेल गरम करना होगा, तो दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसके बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच सरसों। जैसे ही सरसों तड़कने लगेगा उसमें डाल देंगे आधा चम्मच जितना साबुत धनिया, जिसे मैंने हाथों से क्रश करके ऐड किया है, और एक चौथाई चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से क्रैकल होने देंगे। जैसे ही बढ़िया से क्रैकल होने लगेंगे इसमें हम थोड़ा सा करी पत्ता ऐड कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, मिर्ची और लहसुन का पेस्ट। तो दो तीन लहसुन थे, दो तीन हरी मिर्ची और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने दरदरा कूट लिया था। इसे भी हम थोड़ी देर भून लेंगे। अब यहाँ पे फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और लो फ्लेम पे यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ के आठ से दस आलू डाल दिए हैं। तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आलू की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब इसे भी मैंने देखिए मैशर की मदद से मैश कर लिया है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और इसी के साथ यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, लगभग आधे चम्मच के करीब, और इसी के साथ नमक स्वाद के अनुसार। चाट मसाला में भी नमक होता है तो नमक थोड़ा कम ही हमें इस्तेमाल करना है। एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड किया है मैंने और ढेर सारा हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। वैसे तो आलू की स्टफिंग कई तरीके की बनती है, लेकिन ये समोसे वाली स्टफिंग ना जो बाज़ार में मिलती है बिल्कुल अलग होती है। तो आज मैं वही आपको बताने वाली हूँ कि बाज़ार में एकदम इसी टेस्ट से मिलती है, इसी टेस्ट से बनती है हमारे यहाँ। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही अलग और बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर मिलेगा। थोड़े से मूंगफली दाने ऐड किए हैं और मिला करके इसे रख दिया है साइड में ठंडा होने के लिए। अब दूसरी तरफ हमने दो चम्मच तेल गरम करना है एक कढ़ाई में और यहाँ पे लिया है मैंने एक कप जितना सूजी। तो बारीक वाली सूजी का यहाँ पे हमें इस्तेमाल करना है। इन केस अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है, मोटी वाली है, तो उसे थोड़ा सा मिक्सर जार में चला लीजिए। आपको पता ही है क्या करना है। मिक्सर जार में जैसे ही वो पिस जाएंगे इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे लगभग तीस सेकंड के लिए हमें इसे भून लेना है। कलर वगैरह बिल्कुल नहीं चेंज करना है। हल्का सा भून जाएंगे, मोयन लग जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने गुनगुने पानी का इस्तेमाल किया है, तो दो कप जितना इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जितना जिस कप या कटोरी से हमें मेज़रमेंट लेना है उसी कप या कटोरी से दो कप पानी लेंगे एक कप सूजी के लिए।
अब यहाँ पे थोड़े से अजवाइन ऐड करेंगे आधा चम्मच और एक चौथाई चम्मच मंगरेल के दाने ऐड करेंगे, जिसे हम काला ज़ीरा भी कहते हैं, और स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्लेम को मैंने लो रखा हुआ है और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो लो फ्लेम पे ही इसे मिलाते जाएंगे ना, तो आप देखेंगे कि ये बढ़िया से डो के फॉर्म में आने लगेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, विद इन अ मिनट आपका ये डो बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये डो रेडी है। अब चलेंगे इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और इसे हम ढक देंगे। ढकने से क्या होगा, बाकी जो अगर थोड़ी बहुत कसर बची रहेगी कच्चेपन की तो वो पूरी हो जाएगी। तो ये देखिए इतना ठंडा हो गया है कि हम इसे हाथों से अच्छे से मसल सकते हैं। तो ये देखिए हमें इसे अच्छे से हाथों से मसलते हुए गूँथ लेना है और इसकी बड़ी सी लोई कट करनी है। ये देखिए वैसे तो जनरली समोसा बनाते हैं ना तो छोटी-छोटी लोई कट करो, फिर बेलो, फिर उसे काटो, फिर स्टफिंग करो, लेकिन नहीं, यहाँ पर आज मैं आपको एक साथ आठ समोसे बनाने का तरीका बताऊंगी। तो लीजिए बड़ी सी लोई और सूखा आटा डस्ट करिए और बढ़िया से इसे हमें बेल लेना है। और हाँ, जो हमने आटा रखा हुआ है ना उसे आपको ढक कर के रखना है, वरना ऊपर की लेयर जो है पपड़ी बन जाएगी तो खाने में मज़ा नहीं आएगा और बेलने में भी मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ मैंने बड़ी सी रोटी बना करके तैयार कर ली है और आप देख सकते हैं ह-, हल्का हल्का जो है किनारा फटा हुआ है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इसे घर के लिए बना रहे हैं तो आप इसी तरीके से बना सकते हैं। अगर मेहमानों को प्रेजेंट करना है थोड़ा सा इसे इस तरीके से, अ, शेप अप कर देंगे, किसी ढक्कन या बड़े से बर्तन की मदद से हमें इसे कट कर लेना है, जिसका सिरा जो है वो शार्प हो, बढ़िया से जल्दी से कट जाए। अब हम क्या करेंगे, इसके हम पीसेस कट करेंगे। तो सबसे पहले हमें बीच से इस तरीके से कट करना है। आप ध्यान से वीडियो में देखिएगा, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ उसी तरीके से आप यहाँ पे इस तरीके से समोसा बना करके तैयार करिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बीच में से कट किया है और साइड से कट किया है, मतलब चार भाग किए हैं और फिर उस चार भाग के दो भाग और करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आठ पीसेस निकल करके तैयार हो जाएंगे। तो है ना बहुत ही झटपट और इंस्टेंट बनने वाला तरीका, एक बार में आपके आठ समोसे बन करके तैयार हो जाएंगे। तो अब यहाँ पे लीजिए थोड़ी सी आलू की स्टफिंग इस तरीके से और बस इन सब कोनों में इस तरीके से लगाते जाइए। ये देखिए तो स्टफिंग को बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, थोड़ा-थोड़ा स्टफिंग रखते जाना है। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक चम्मच जितना गेहूं का आटा, उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसकी एक पतली सी स्लरी तैयार करनी है। वैसे तो सूजी में, अ, ज़रूरत नहीं लगती है, लेकिन इन केस अगर ये फटे नहीं, बस सेफ्टी रूल के लिए कि फटे नहीं तेल में जा कर के, तो बस थोड़ा सा हमें इसमें लगा देना है। और इस तरीके से उठाते हुए एक कोने से मिलाते हुए हमें बिल्कुल इस तरीके से समोसे का शेप दे देना है। तो जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ उसी तरीके से बनाइएगा। ये देखिए बहुत ही आसानी से बन जाता है, झटपट से बन जाता है और इतना मज़ा आएगा आपको बनाने में कि बस आप बनाते जाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आपके सारे समोसे बन करके तैयार हो गए।
तो ये देखिए, एक मैंने बना करके रेडी कर लिया है और मैं आपको एक और दिखा देती हूँ किस तरीके से बनाना है। बस दोनों सिरा को उठाना है, एक दूसरे में इस तरीके से चिपकाना है और तीसरे वाले को इस तरीके से ला करके बस कोनों को दबाते हुए हमें इस तरीके से मिला लेना है। बस ये बन गया हमारा तिकोना समोसा। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे कुछ बना लिए हैं, लगभग आठ पीसेस, और बाकी के मैं अभी थोड़ी देर में बना लूँगी। तो यहाँ मैं आपको दिखाने के लिए बना दे रही हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे बना लिया है मैंने। अब चलते हैं इसे फ्राई करने की ओर। तो यहाँ पे फ्राई करने के लिए हमें तेल को बिल्कुल भी लो वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल मिनटों में बन करके तैयार होता है रेसिपी। आप मीडियम फ्लेम पे बनाएंगे मैदे वाला तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है बनने में, लेकिन ये वाला जो समोसा है ना, एकदम मिनटों में बन करके चुटकियों में तैयार हो जाता है। तो बस हाई फ्लेम पे हमें इसे डाल देना है, बिल्कुल भी लो फ्लेम पे मत ऐड करिएगा, हाई फ्लेम पे डाल दीजिए। फटाफट से जैसे ही कलर इसमें आ जाए आप बस किसी चम्मच की मदद से इस तरीके से निकाल लीजिए। तो देखिए, एक बैच तैयार है और दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। बस इसे डालिए, थोड़ी देर सेट होने दीजिए और बस चम्मच से चलाते हुए कलर आने के बाद इसे निकाल लीजिए। तो है ना बिल्कुल आसान और मज़ेदार सा तरीका समोसा बनाने का। तो I hope आज की ये मज़ेदार सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। टेस्ट अलग है, डिफरेंट है, एकदम क्रिस्पी करारा बन करके तैयार हुआ है। इस तरीके से आप एक बार में ही इतने सारे समोसे बना करके तैयार कर लेंगे और आपको बिल्कुल झंझट भी नहीं लगेगा और ये मज़ेदार सा समोसा बन करके तैयार हो जाएगा। तो रेसिपी ज़रा भी पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलती हूँ कल एक और रेसिपी के साथ। Till then take care and bye. जय हिंद, जय भारत।